हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं विकास और मैं आप सभी का Knowledgebeem यूट्यूब चैनल के एक नए वीडियो में पुनः स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में मैं क्लास ट्वेल्व के स्टूडेंट्स को काफी अच्छी तरह से स्पष्ट करने वाला हूं कि उनका जो बोर्ड एग्जाम दो हज़ार इक्कीस का होगा, उस एग्जाम में जो उनका इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर होगा, उस क्वेश्चन पेपर का रूपरेखा क्या होगा, किस प्रश्न के अंतर्गत कितने प्रश्न करने हैं, कितने प्रश्न छोड़ने हैं, यह सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो में स्पष्ट करने वाला हूं। साथ ही साथ आपका जो इंग्लिश बुक का सिलेबस है उसमें कौन कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं, यह सारी चीजें इस वीडियो में मैं आपको स्पष्ट कर दूंगा ताकि आपको किसी तरह का कोई कंफ्यूजन ना रहे और आप अच्छे से प्रिपरेशन कर सके बोर्ड एग्जाम दो हज़ार इक्कीस के लिए। तो मैं एक चीज आपको और स्पष्ट करना चाहता हूं, यदि आप यूपी बोर्ड एग्जाम दो हज़ार इक्कीस के लिए इंग्लिश का अच्छी तरह प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, आपको सारे टॉपिक से रिलेटेड वीडियो देखने को मिल जाएंगे और आप अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूंगा कि यदि आप इंग्लिश बुक को अच्छी तरह से पढ़ना चाहते हैं, रीड करना चाहते हैं, तो मेरे सेकंड चैनल को विजिट कीजिए जिसका नाम है Knowledgebeem प्लस। उसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पर जाकर आप इंग्लिश बुक से रिलेटेड और हिंदी से रिलेटेड अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो चलिए बगैर समय वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कि जो आपका यूपी बोर्ड एग्जाम दो हज़ार इक्कीस का एग्जाम होगा उसमें इंग्लिश का जो क्वेश्चन पेपर आपको देखने को मिलेगा उसका रूपरेखा क्या होगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट, जैसा कि देख सकते हैं मैंने इस बोर्ड पर लिखा है क्लास ट्वेल्व इंग्लिश। तो क्लास ट्वेल्व का जो बोर्ड एग्जाम होगा दो हज़ार इक्कीस में, उसमें जो इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर होगा उसमें किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे इंग्लिश बुक से रिलेटेड और इंग्लिश ग्रामर से रिलेटेड, मैं आज की इस वीडियो में स्पष्ट करने वाला हूं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जो आपका इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर होगा वह दो सेक्शन में डिवाइड होगा, दो सेक्शन में बटा होगा। पहला यानी जो सेक्शन ए और दूसरा सेक्शन बी। सेक्शन ए में आपका इंग्लिश बुक से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे और सेक्शन बी में आपका इंग्लिश ग्रामर से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे। तो सेक्शन ए के अंतर्गत जो इंग्लिश बुक से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, इंग्लिश प्रोज से, इंग्लिश पोएट्री से, इंग्लिश शॉर्ट स्टोरी से और फिगर्स ऑफ स्पीच से, तो उनमें कितने क्वेश्चंस के आपको उत्तर देने होंगे और कितने क्वेश्चंस के आंसर आपको नहीं देने होंगे, यह सारी चीजें मैं आपको स्पष्ट करने वाला हूं। तो सबसे पहले देखिए यहां पर मैंने लिखा है सेक्शन ए। तो सेक्शन ए में आपका इंग्लिश बुक से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछा जाता है। तो सबसे पहले हम लोग इंग्लिश प्रोज में देखते हैं कि किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो इंग्लिश प्रोज से आपको तीन तरह के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। पहला, explanation with reference to the context, अर्थात रेफरेंस और कॉन्टेस्ट के साथ आपको एक्सप्लेनेशन करना होता है और आपको इंग्लिश प्रोज के जो भी चैप्टर आपको स्टडी करने हैं उनमें से दो पैसेज आपको दिए जाएंगे। दो पैसेज दिया जाएगा, केवल एक पैसेज का आपको रेफरेंस कॉन्टेस्ट के साथ एक्सप्लेनेशन करना होता है और इसके लिए आपको दस नंबर मिलेंगे। यानी दो पैसेज दिया जाएगा, केवल एक पैसेज का आपको रेफरेंस कॉन्टेस्ट के साथ एक्सप्लेनेशन करना है और इसके लिए आपको दस नंबर मिलेंगे। अगर आपको रेफरेंस कॉन्टेस्ट के साथ एक्सप्लेनेशन करने नहीं आता है तो आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, आपको इस टॉपिक पर वीडियो देखने को मिल जाएगा।
इसके बाद इंग्लिश प्रोज से जो दूसरा टाइप का क्वेश्चन पूछा जाएगा वह कुछ इस तरह से, one short answer type question not to exceed thirty words. कहने का मतलब है जो इंग्लिश प्रोज से दूसरा टाइप का क्वेश्चन पूछा जाएगा वह आपको उसमें तीन क्वेश्चन दिए जाएंगे, जो कि आपके इंग्लिश प्रोज के जो चैप्टर है उन्हीं में से तीन क्वेश्चन दिए जाएंगे और केवल एक क्वेश्चन का आपको आंसर लिखना है और आप लगभग तीस शब्दों में अपना उत्तर लिखेंगे और इसके लिए आपको पांच नंबर मिलेंगे। और इस टॉपिक पर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप मेरे चैनल को विजिट करके देख सकते हैं। अगर इस चैनल पे नहीं मिलता है तो आप मेरे सेकंड चैनल पे जाकर देखें, वहां पर आपको इस टॉपिक पर वीडियो देखने को मिल जाएगा। तो यह चीज याद रखिएगा कि आपको तीन क्वेश्चन दिए जाएंगे जिनमें से एक क्वेश्चन का आपको आंसर देना है लगभग तीस शब्दों में और इसके लिए आपको पांच नंबर मिलेंगे। तो आपके इंग्लिश प्रोज के जो चैप्टर है उन्हीं में से केवल तीन क्वेश्चन लिया जाएगा, जिसमें से केवल एक क्वेश्चन का आपको आंसर देना है। इसके बाद जो तीसरा क्वेश्चन इंग्लिश प्रोज से पूछा जाता है वह वोकेबुलरी से संबंधित होता है। वोकेबुलरी का मतलब यह हुआ कि आपको वहां पर फिल इन the blank से संबंधित चार क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो जो आपका इंग्लिश प्रोज से वोकेबुलरी वाला क्वेश्चन पूछा जाता है उसमें आपको specially A B C D करके इस तरह से चार सेंटेंस दिए जाएंगे, जो कि आपके इंग्लिश प्रोज के जो चैप्टर है उन्हीं में से लिया जाएगा और वहां पर आपको उन सेंटेंसेस में रिक्त स्थान देखने को मिलेंगे, आपको फील करना होगा, वहां पर ऑप्शन आपको दिया जाएगा, उन्हीं ऑप्शन में से करेक्ट जो चॉइस होगा जो कि आपके टेक्स्ट बुक पर आधारित होगा उसी में से आपको चुनाव करके सही विकल्प का आपको फिलअप करना होता है और इसके लिए आपको चार नंबर मिलते हैं। ए बी सी डी करके इस तरह से चार सेंटेंस रहेंगे जिसमें कि खाली स्थान रहेगा और ऑप्शन दिया जाएगा, आपको उसी में से फिल करना है जो कि आपके टेक्स्ट बुक पर आधारित होगा, जो चैप्टर आप पढ़ते हैं उसी में से रहेगा और इसके लिए आपको चार नंबर मिलेंगे। तो यह इंग्लिश प्रोज से तीन तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके बाद इंग्लिश पोएट्री की बात करें तो इंग्लिश पोएट्री से आपको दो तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला जो क्वेश्चन पूछा जाएगा इंग्लिश पोएट्री से वह कुछ इस तरह से होगा, explanation with reference to the context, यानी आपको रेफरेंस कॉन्टेस्ट के साथ एक्सप्लेनेशन करना है। आपको दो स्टेंजा दिया जाएगा, केवल एक स्टेंजा का आपको रेफरेंस कॉन्टेस्ट के साथ एक्सप्लेनेशन करना है। देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है मैंने वन स्टेंजा, केवल एक स्टेंजा का आपको रेफरेंस कॉन्टेस्ट के साथ एक्सप्लेनेशन करना है। आपको दो स्टेंजा दिया जाएगा और यह जो स्टेंजा दिया जाएगा आपके इंग्लिश पोएट्री के जो पोएम है उन्हीं में से दिया जाएगा, केवल एक का ही आपको रेफरेंस कॉन्टेस्ट के साथ एक्सप्लेनेशन करना है और इसके लिए आपको दस नंबर मिलेंगे। और इस टॉपिक पर मैंने कंप्लीट वीडियो बनाया है, आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर चेक कीजिए, आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद इंग्लिश पोएट्री से जो सेकेंड टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है वह आपको कुछ इस तरह से पूछा जाता है, central idea of any one poem, यानी आपको जो इंग्लिश पोएट्री से दूसरा टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है, उसमें आपको किसी एक पोयम पर आपको सेंट्रल आइडिया लिखना होता है और आपको तीन पोयम दिए जाएंगे। आपको तीन पोयम वहां पर पेपर में दिया जाएगा, लेकिन केवल उस तीन पोयम में से केवल एक पोयम का, जो उस क्वेश्चन पेपर में तीन पोयम दिया जाएगा उन्हीं पोयम में से केवल एक पोयम का आपको सेंट्रल आइडिया लिखना है और इसके लिए आपको मिलते हैं सात नंबर। तो सेंट्रल आइडिया ऑलरेडी मैंने अपने चैनल पे बनाया हुआ है, अगर आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको बहुत ही सिंपल वर्ड्स में सेंट्रल आइडिया देखने को मिल जाएगा, बहुत ही आसान है, तो वहां से भी आप अच्छी तरह से तैयार कर सकते हैं। तो इसके बाद हम बात करते हैं शॉर्ट स्टोरीज की। तो शॉर्ट स्टोरीज से केवल आपको एक ही प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो वह कुछ इस तरह से होगा, two short answer type questions not to exceed thirty words each. यानी कि शॉर्ट स्टोरी से आपको तीन क्वेश्चन देखने को मिलेगा, तीन क्वेश्चन देखने को मिलेगा, जिनमें से केवल दो क्वेश्चन का आपको आंसर देना है। शॉर्ट स्टोरी में जो आपके चैप्टर है उन्हीं चैप्टर में से आपसे तीन क्वेश्चन पूछा जाएगा, केवल दो क्वेश्चन का आपको आंसर देना है और शब्द सीमा जो है वह लगभग तीस शब्दों में होना चाहिए, यानी तीस शब्दों में आपको लगभग उत्तर लिखना है। और इसके लिए आपको पांच पांच, यानी एक प्रश्न करेंगे तो उसके लिए पांच नंबर, दूसरा प्रश्न का आंसर लिखेंगे तो उसके लिए पांच नंबर, अर्थात शॉर्ट स्टोरी से कुल दस नंबर का प्रश्न आपसे पूछा जाता है। यानी तीन क्वेश्चन दिया जाएगा, केवल दो क्वेश्चन का आपको आंसर देना है लगभग तीस शब्दों में और इसके लिए आपको पांच पांच नंबर मिल जाएगा। इसके बाद फिगर्स ऑफ स्पीच की बात करते हैं तो अगला जो आपका क्वेश्चन इंग्लिश बुक से संबंधित पूछा जाता है वह फिगर्स ऑफ स्पीच से होता है। तो इसमें क्या होता है कि फिगर्स ऑफ स्पीच में आपको कुछ फिगर्स ऑफ स्पीच दे दिए जाएंगे, यानी तीन फिगर्स ऑफ स्पीच के नाम दिए जाएंगे, उनमें से केवल एक फिगर ऑफ स्पीच का आपको डिफिनेशन देना है और उस फिगर्स ऑफ स्पीच का दो एग्जाम्पल भी आपको लिखना है। तो यहाँ पर जो फिगर ऑफ स्पीच तीन ठो आपको दिया जाएगा वह सिमिली हो सकता है या मेटाफर हो सकता है, पर्सनिफिकेशन हो सकता है, एपिस्ट्रॉफी हो सकता है, ऑक्सीमोरन हो सकता है, ओनोमोटोपोइया हो सकता है, हाइपरबोल हो सकता है। तो यहाँ पर सात जो फिगर ऑफ स्पीच है इन्हीं में से तीन फिगर ऑफ स्पीच आपके क्वेश्चन पेपर में आपको देखने को मिलेगा और उनमें से केवल एक का आपको डिफिनेशन लिखना है दो एग्जाम्पल के साथ। जैसे ही आप डिफिनेशन करेक्ट लिखते हैं आपको दो नंबर मिल जाता है और जैसे ही आप दो एग्जाम्पल करेक्ट लिख देते हैं आपको दो नंबर मिल जाता है, यानी कि चार नंबर का फिगर ऑफ स्पीच से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। फिर से मैं आपको बता देना चाहता हूं, आपको तीन फिगर ऑफ स्पीच के नाम दिए जाएंगे, उन तीन फिगर ऑफ स्पीच में से केवल एक फिगर ऑफ स्पीच का आपको डिफिनेशन लिखना है दो एग्जाम्पल के साथ और आपको इसके लिए चार नंबर मिलेंगे। तो सेक्शन ए के अंतर्गत आपको इस तरह से क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम के इंग्लिश के क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलेगा। इसके बाद हम लोग सेक्शन बी के अंतर्गत इंग्लिश ग्रामर से संबंधित किस तरह से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, कितने प्रश्न करने हैं, कितने छोड़ने हैं, सब कुछ मैं आगे आपको स्पष्ट कर देता हूं। स्टूडेंट्स अब देखते हैं सेक्शन बी अर्थात इंग्लिश ग्रामर से रिलेटेड जो क्वेश्चन हमको बोर्ड एग्जाम में इंग्लिश के क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलेंगे वह किस तरह के होंगे।
तो सेक्शन बी के अंतर्गत आपको जनरल इंग्लिश ग्रामर से आपको क्या क्या क्वेश्चन देखने को मिलेगा। सबसे पहले आपको डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट नरेशन से संबंधित दो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जिसमें से केवल आपको एक का ही आंसर देना है। दो क्वेश्चन में से आपको केवल एक का ही आंसर देना है, इसके लिए आपको दो नंबर मिलेंगे। अर्थात दो डायरेक्ट नरेशन दिया जाएगा, केवल एक डायरेक्ट नरेशन को आपको इनडायरेक्ट नरेशन में चेंज करना है और इसके लिए आपको दो नंबर मिलेंगे। उसके बाद आपसे सिंथेसिस का क्वेश्चन पूछा जाएगा और उसमें भी आपको दो क्वेश्चन दिया जाएगा, जिसमें से केवल एक क्वेश्चन का ही आपको आंसर देना है और इसके लिए भी आपको दो नंबर मिलते हैं। यानी सिंथेसिस से दो क्वेश्चन पूछा जाएगा, केवल एक क्वेश्चन का आपको आंसर देना है और इसके लिए आपको दो नंबर मिलेंगे। इसके बाद ट्रांसफॉर्मेशन से भी आपको दो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, लेकिन केवल एक ही का आपको उत्तर देना है और इसके लिए भी आपको दो नंबर मिलेंगे। ठीक है, अब बात करते हैं सिंटेक्स की। तो सिंटेक्स में आपको चार सेंटेंस दिए जाएंगे, जिसमें से केवल दो सेंटेंसेस को आपको करेक्ट करना है। चार सेंटेंसेस में से केवल दो सेंटेंसेस को आपको करेक्ट करना है और इसके लिए आपको दो नंबर मिलेंगे। ठीक है, दो सेंटेंसेस को सही करना है और आपको दो नंबर मिल जाएंगे, एक एक नंबर करके, अर्थात दो नंबर मिल जाएंगे। तो यह जनरल इंग्लिश ग्रामर से रिलेटेड आपको चार प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इन सारे टॉपिक्स पर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर चेक कीजिए, आपको सारे टॉपिक्स पर वीडियो मिल जाएंगे। इसके बाद वेकेबुलरी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। तो वेकेबुलरी में जो है आपसे पांच प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला सिनोनिम्स, यानी कि आपको पर्यायवाची लिखना होता है। आपको तीन शब्द दिए जाते हैं, तीनों वर्ड का आपको पर्यायवाची लिखना होता है, एक भी नहीं छोड़ना है। तीनों शब्दों का आपको पर्यायवाची लिखना है और इसके लिए आपको हर एक शब्द का एक एक अर्थात तीन नंबर मिलेगा। इसके बाद एंटोनिम्स अर्थात विलोम शब्द से संबंधित आपको तीन शब्द दिए जाएंगे, यानी कि आपको उन तीनों शब्दों का विलोम शब्द लिखना है और तीनों शब्दों का सही विलोम लिखते हैं तो एक एक करके आपको तीन नंबर पूरा मिलेगा। यानी तीन शब्द पूछे जाएंगे, तीनों का लिखना होगा, कोई भी नहीं छोड़ना है। इसके बाद होमोफोन्स में आपको दो शब्द दिया जाएगा, दोनों शब्दों में आपको आ, समान ध्वनि वाले आपको शब्द देखने को मिलेंगे, उनका वाक्य में किस तरह से करेक्ट यूज कीजिए ताकि उनकी मीनिंग स्पष्ट हो जाए। तो इसके लिए आपको दोनों शब्दों का अगर सही यूज करते हैं तो एक एक करके दो नंबर मिलेगा। इसके बाद वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से है, अर्थात कई शब्दों के लिए एक शब्द, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से संबंधित आपको तीन प्रश्न देखने अर्थात तीन आपसे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन पूछा जाएगा और तीनों का ही आपको उत्तर लिखना है। तो आपको एक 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 करके तीन नंबर मिल जाएंगे, यानी वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से आपको तीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तीनों का उत्तर देना है तभी आपको तीन नंबर मिलेगा। इसके बाद आइडियम एंड फ्रेज से संबंधित क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसमें आपको पांच आइडियम एंड फ्रेज देखने को मिलेगा, लेकिन जिसमें से केवल तीन आइडियम एंड फ्रेज का आपको अपने वाक्य में सही प्रयोग करना है। पांच पूछा जाएगा, केवल तीन का ही आपको अपने वाक्य में सही प्रयोग करना है। अगर सही ढंग से कर देते हैं तीनों का वाक्य में प्रयोग तो आपको एक एक करके तीन नंबर मिल जाएगा। तो यह तो बात हो गई वोकैबुलरी की। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वह ट्रांसलेशन का होता है। आपको हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट करना होता है, आपको हिंदी में दिया जाएगा पैसेज, आपको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना होता है और इसके लिए आपको दस नंबर मिलते हैं। मैंने इस टॉपिक पर वीडियो बनाया है कि किस तरह से आप स्टोरी वाले या पैसेज वाले आ, हिंदी के सेंटेंसेस को या स्टोरी को कैसे आप इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे, मैंने काफ़ी अच्छे तरीके से बताया हुआ है। आप मेरे चैनल को विजिट करके देख सकते हैं और इन सारे टॉपिक्स पर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक कीजिए, सारा आपको कुछ मिल जाएगा। इसके बाद जो अगला आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है वह एसे राइटिंग से होता है, अर्थात आपको किसी एक टॉपिक पर एसे लिखना होता है। आपको A B C D E अर्थात पांच टॉपिक दिए जाते हैं एसे लिखने के लिए, निबंध लिखने के लिए। केवल एक टॉपिक पर आपको एसे लिखना होता है और आपको इसके लिए कितने नंबर मिलते हैं, बारह नंबर मिलते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और कोविड नाइन्टीन पे बहुत ज़्यादा जो एग्जाम हो रहे हैं स्कूल में, वहाँ पर आपको यह एसे टॉपिक पूछा जा रहा है, तो कोविड नाइन्टीन टॉपिक पर आप आसानी से एसे तैयार कर लीजिए। मैंने आई बटन पे दिया है कोविड नाइन्टीन एसे का लिंक, उसे जरूर वॉच कर लीजिए, नहीं तो मेरे चैनल को विजिट करके कोविड नाइन्टीन टॉपिक पर एसे आप जरूर वॉच करके उसे तैयार कर ले। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बताया हुआ है। इसके बाद अगला क्वेश्चन जो है अनसीन पैसेज का होता है, यानी कि अपठित गद्यांश गद्यांश से होता है। आपको एक पैसेज दिया जाता है और उस पैसेज के आधार पर नीचे यहाँ पर प्रश्न पूछा जाता है और उन्हीं प्रश्नों का आपको उत्तर देना होता है। ए वाला जो प्रश्न होता है उसके लिए दो नंबर मिलेगा और जो बी वाला प्रश्न होता है उसके लिए भी दो नंबर मिलेगा। और जो क्वेश्चन नंबर सी होता है उसमें दो टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पहला दूसरा करके, पहला वाला एक नंबर का और दूसरा वाला भी एक नंबर का, यानी टोटल जो क्वेश्चन नंबर आपका अनसीन पैसेज का होता है, यानी कि तीन तरह के प्रश्न होते हैं और टोटल जो है वो छह नंबर का होता है। तो स्टूडेंट्स, यह था सेक्शन बी के अंतर्गत किस तरह से आपको बोर्ड एग्जाम के इंग्लिश के क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन देखने को मिलेगा। I hope आप सारी चीजों को अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। फिर भी कोई डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। चलिए इसके आगे मैं आपको यह भी बता देता हूं कि इंग्लिश प्रोज में, इंग्लिश पोएट्री में और इंग्लिश शॉर्ट स्टोरीज में आपको कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं, क्योंकि इसको भी लेकर बहुत सारे स्टूडेंट्स काफ़ी कंफ्यूज हैं। तो चलिए उसे मैं भी मैं आपको स्पष्ट कर देता हूं। तो स्टूडेंट जैसा कि देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर लिखा है इंग्लिश प्रोज और यहाँ पर लिखा है इंग्लिश पोएट्री और यहाँ पर मैंने लिखा है इंग्लिश शॉर्ट स्टोरीज। तो आपको इंग्लिश बुक में इंग्लिश प्रोज के अंतर्गत कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं, शॉर्ट स्टोरीज के अंतर्गत कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं और इंग्लिश पोएट्री के अंतर्गत कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं, मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। इंग्लिश प्रोज में आपको पढ़ना है जो पहला lesson a girl with a basket, एक टोकरी वाली बालिका, आपको पहला यह लेसन पढ़ना है। दूसरा अ फेलो ट्रैवलर अर्थात एक सहयात्री, यह भी पढ़ना है। तीसरा लेसन है the home coming यानी घर आना, यह आपको तीसरा चैप्टर पढ़ना है। चौथा है वीमेंस एजुकेशन, महिलाओं की शिक्षा, आपको यह भी पढ़ना है। और पांचवा जो चैप्टर है हेरिटेज ऑफ इंडिया, भारत की विरासत, आपको यह भी चैप्टर पढ़ना है। मैं एक चीज़ आपको बता देना चाहता हूँ, इन सारे लेसन को मैंने हिंदी एक्सप्लेनेशन के साथ अच्छी तरह से टीच किया हुआ है। आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में चेक कर लीजिए, यहाँ पर अगर आपको नहीं मिलता है तो आपको मेरे सेकंड चैनल पे मिल जाएगा, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यानी मैंने सारे लेसन्स को टीच कर दिया है अपने पहले इस चैनल पे या फिर दूसरे चैनल पे, दोनों पे जाकर देख लीजिए, आपको मिल जाएगा। इसके बाद इंग्लिश पोएट्री की बात करें तो इंग्लिश पोएट्री में आपको पहला जो पोएम पढ़ना है character of a happy life, अर्थात एक प्रसन्नचित्त जीवन के गुण। इसके बाद दूसरा पोएम पढ़ना है the true beauty, सच्ची सुंदरता। और तीसरा पढ़ना है ऑन his blindness, अपने अंधेपन पर। चौथा अ लैमेंट, एक विलाप। और पांचवा है from the passing of Arthur, अर्थात आर्थर के जाने से। और छठा है माई हेवन, अर्थात मेरा स्वर्ग। और सातवां आपको पढ़ना है the song of free, स्वतंत्रता का गीत। तो इन सारे इंग्लिश पोएम को मैंने अच्छी तरह से हिंदी के साथ आपको टीच किया हुआ है। इन्हें भी आप मेरे इसी चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देखिए या फिर सेकेंड चैनल पे जाकर देखिए, आपको आपको इन सारे टॉपिक्स को अच्छी तरह मैंने हिंदी एक्सप्लेनेशन के साथ टीच किया हुआ है। इनका काफ़ी हद तक मैंने जो भी इंपॉर्टेंट स्टेंजा है उनका रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट के साथ एक्सप्लेनेशन भी बताया और सारे इन पोएम्स पे सेंट्रल आइडिया भी आपको प्रोवाइड किया हुआ है। सारा प्रिपरेशन है, आप देखिए प्लेलिस्ट में जाकर। इसके बाद इंग्लिश शॉर्ट स्टोरीज की बात करें तो इंग्लिश शॉर्ट स्टोरीज में आपको पहला लेसन पढ़ना है the gold watch, अर्थात सोने की घड़ी। दूसरा पढ़ना है एन एस्ट्रोलॉजर्स डे, एक ज्योतिषाचार्य का दिन या जीवन। और तीसरा पढ़ना है the lost child, खोया हुआ बालक। तो इन सारे तीनों लेसन को भी मैंने आपको ऑलरेडी टीच कर दिया है। यदि आप अभी तक इन लेसन्स का हिंदी एक्सप्लेनेशन या अच्छी तरह से किताब को नहीं पढ़े हैं तो मेरे चैनल को विजिट करके प्लेलिस्ट में चेक कीजिए, आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। अगर इस चैनल पे नहीं मिलता है तो सेकंड चैनल पे जाकर देखिए, वहाँ पर आपको इन सारे लेसन्स का हिंदी एक्सप्लेनेशन और क्वेश्चन आंसर आपको देखने को मिल जाएगा। तो स्टूडेंट्स, यह था कि आपको दो हज़ार इक्कीस का जो बोर्ड एग्जाम होगा उसके तहत इंग्लिश बुक में कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं। और इससे पहले मैंने आपको बताया कि जो आपका बोर्ड एग्जाम दो हज़ार इक्कीस में क्वेश्चन पेपर इंग्लिश का आएगा उसमें किस तरह से क्वेश्चन का रूपरेखा रहेगा, कौन कौन से क्वेश्चन करने हैं, कौन कौन से छोड़ने हैं, किस क्वेश्चन में कितना प्रश्न करना है, कितना छोड़ना है, सब कुछ मैंने आपको स्पष्ट किया। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को कीजिएगा लाइक और अपने उन फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा जिनके लिए वीडियो यूजफुल हो सकता है। तो स्टूडेंट्स, यह था यूपी बोर्ड एग्जाम दो हज़ार इक्कीस के लिए क्लास ट्वेल्व के स्टूडेंट्स का जो इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर होगा उसका रूपरेखा क्या होगा, मैंने इस वीडियो में आपको स्पष्ट किया। किस क्वेश्चन के अंतर्गत कितने प्रश्न करने हैं, कितने प्रश्न छोड़ने हैं और इंग्लिश बुक से रिलेटेड उनको कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं, मैंने आज की इस वीडियो में स्पष्ट किया। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को कीजिएगा लाइक और अपने उन फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा जिनके लिए यह वीडियो यूजफुल हो सकता है। और साथ ही साथ अगर आप अच्छी तरह से इंग्लिश की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को विजिट करके प्लेलिस्ट में चेक कीजिए, आपको सारे टॉपिक पर आपको वीडियो देखने को मिल जाएंगे। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much watching this video.